Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम कक्षा आठ के हिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर जिसका टाइटल है कैसे, कब और कहाँ, इसको समझेंगे। देखिए शुरू करते हैं। तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती हैं। एक वक्त था जब इतिहासकार तारीखों के जादू में ही खोए रहते थे। कब किस राजा की ताजपोशी हुई, कब कौन सा युद्ध हुआ, इन्हीं तारीखों पर गर्मा गर्म बहसें चलती थी। आम समझ के हिसाब से इतिहास को तारीखों का पर्याय माना जाता है। आपने भी लोगों को यह कहते हुए सुना होगा, इतिहास तो बहुत उबाऊ है भाई, बस तारीखें रटते चले जाओ। क्या इतिहास के बारे में यह धारणा सही है? देखिए, एक समय होता था जब हमारे इतिहासकार थे वो सब तारीखों के जादू में खोए रहते थे। कब कौन सा राजा गद्दी पे बैठा, कब कौन सा युद्ध हुआ, ये इन्हीं तारीखों पर ही बहसें चलती रहती थी। और जो अगर हम आम भाषा में समझें तो उनके हिसाब से जो इतिहास है वो तारीखों से ही भरा हुआ है। अपने आप आपने लोगों को भी कहते हुए सुना होगा कि इतिहास जो हिस्ट्री है वो बहुत ही बोरिंग है, क्योंकि इसमें सिर्फ तारीखें ही तारीखें हैं और हमें उन्हें रटना पड़ता है। आगे है कि इसमें कोई शक नहीं कि इतिहास अलग-अलग समय पर आने वाले बदलावों के बारे में ही होता है। इसका संबंध इस बात से है कि अतीत में चीज़ें किस तरह की थी और उनमें क्या बदलाव आए हैं। देखिए, जो इतिहास है वो है क्या असलियत में कि ये जो समय समय पर, पर जो बदलाव भी आते रहते हैं ये उन्हीं के बारे में ही है। इसका संबंध इस बात से है कि पुराने टाइम में चीज़ें किस प्रकार की हुआ करती थी और उसमें कैसे कैसे बदलाव आते गए। देखो, अगर आपको मेरा जो वीडियो है अगर थोड़ा फास्ट लग रहा है तो आप उसे स्लो कर सकते हैं उसकी प्लेबैक स्पीड में। ओके, जैसे ही हम अतीत और वर्तमान की तुलना करते हैं, हम सब समय का जिक्र करने करने लगते हैं। हम पहले और बाद में की बात करने लगते हैं। देखिए, अगर हम अतीत पुरानी बात और आज की अगर हम तुलना करें तो हम उसमें टाइम का जिक्र करेंगे। हम हिस्ट्री के लिए या पुरानी चीज़ के लिए लगाएंगे कि पहले ऐसा होता था और उसके बाद में ऐसा होने लगा। ठीक है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अपने आसपास की चीज़ों पर हमेशा ऐतिहासिक सवाल नहीं उठाते कि जो ज़िंदगी में हम आज रोज़ देख रहे हैं उन पर हम ऐतिहासिक सवाल नहीं उठाते। हम चीज़ों को स्वाभाविक मानकर चलते हैं, मानो जो कुछ हमें दिख रहा है वह हमेशा से ऐसा ही रहा हो। लेकिन हम हम सबके सामने कभी-कभी अचंभे के क्षण आते हैं। कई बार हम उत्सुक हो जाते हैं और ऐसे सवाल पूछते हैं जो वाकई ऐतिहासिक होते हैं। देखिए, जो हमारे डेली की चीज़ें चीज़ें होती हैं उन पर हम कभी भी सवाल नहीं उठाते कि ये ऐसा क्यों है या वैसा क्यों है, लेकिन कभी-कभी मन में हमारे ऐसे सवाल आ भी जाते हैं और तब हम सोचते हैं कि ये तो बड़ी ऐतिहासिक बात है।
किसी व्यक्ति को सड़क किनारे चाय के घूंट भरते देखकर आप इस बात पर हैरान हो सकते हैं कि चाय या कॉफ़ी पीने का चलन शुरू कब से हुआ होगा। रेलगाड़ी की खिड़की से बाहर झांकते हुए आप, आपके जहन में यह सवाल उठ सकता है कि रेलवे का निर्माण कब हुआ होगा। रेलगाड़ी के आने से पहले पहले लोग दूर दूर की यात्रा किस कर, तरह कर पाते थे। देखिए, कुछ क्वेश्चंस हमारे मन में कभी भी आ सकते हैं कि हम सोच सकते हैं कि जो चाय हम रोज़ हमारे घर में पी जाती है, इसको ये कब शुरू हुई थी या इसको सबसे पहले किसने पिया था। इस तरह के सवाल हमारे मन में आ जाते हैं। अगर हम रेल में सफ़र कर रहे हैं तो हम सोचते हैं कि अरे पहले वाले लोग इतनी दूर दूर तक कैसे सफ़र करते थे। ये सारी चीज़ें हमारे मन में आ जाती हैं। सुबह सुबह अखबार पढ़ते हुए आप यह जानने के उत्सुक हो सकते हैं कि जिस ज़माने में अखबार नहीं छपते थे, उस समय लोगों को चीज़ों की जानकारी कैसे मिलती थी। और जब हम अखबार पढ़ते हैं, तब भी हमारे मन में जिज्ञासा हो सकती है कि पहले वाले लोग कैसे इधर उधर की जानकारी लेते थे, जिसमें देश और दुनिया की उन्हें कैसे खबर हो जाती थी। देखिए, जो यहाँ पे राइट साइड एक जो फोटो है, उसमें लिखा हुआ है Hindustan by R J Rennell F R S one seven eight two. देखिए, जो फोटो है ये जे रेनल के द्वारा बनाई गई है। इसमें क्या है, एक जो ब्राह्मण है, ये जो ब्राह्मण दिख रहे हैं, ये ब्रिटिश को कुछ भेंट दे रहे हैं। चलिए, ब्राह्मण ब्रिटेनिया को शास्त्र भेंट कर रहे हैं। जेम्स रेनल द्वारा तैयार किए गए पहले नक्शे का आवरण चित्र सत्रह सौ बयासी। इसमें जो ब्राह्मण है वो ब्रिटेनिया को शस्त्र शास्त्र भेंट कर रहे हैं और ये उनका एक पहला नक्शा है जो जेम्स रेनल ने सत्रह सौ बयासी में बनाया था। जो रॉबर्ट क्लाइव ने रेनल को हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था। भारत पर अंग्रेजों की विजय के समर्थक रेनल को वर्चस्व स्थापित करने की प्रक्रिया में नक्शे तैयार करना बहुत महत्वपूर्ण लगता था। इस तस्वीर में दिखाया गया है कि भारत के लोग स्वेच्छापूर्वक अपने प्राचीन पवित्र ग्रंथ ब्रिटिश सत्ता की प्रतीक ब्रिटेनिया को सौंप रहे हैं, मानो वे उसे भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए आने का आग्रह कर रहे हों। देखिए, इसमें जो जेम्स रेनल हैं उन्होंने ये शो किया है कि जो भारतीय थे, भारत के जो ब्राह्मण थे, वो उनके पवित्र ग्रंथ, ये ये यहाँ पे देखिए, ये ब्रिटिश के जो ब्रिटेनिया है वहाँ के जो देवी समझ सकते हैं हम इसको, कि वो उन्हें दे रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम भारत की संस्कृति के लिए आओ और हमारी रक्षा करो। आगे है, ये सारे ऐतिहासिक सवाल हमें समय के बारे में सोचने के लिए प्रेरित कर देते हैं। समय को हमेशा साल या महीने के पैमाने पर नहीं देखा जा सकता। कई बार ऐसी प्रक्रियाओं के लिए कोई तारीख तय करना वाकई गलत होता है जो एक लंबे समय तक चलती रहती हैं। देखिए, जो ये ऐतिहासिक सवाल हैं ये हमारे मन में कुछ कुछ सोचने की प्रेरणा दे देते हैं, लेकिन जो ये चीज़ें होती हैं ये किसी एक साल या महीने में इनको हम नहीं नाप सकते, क्योंकि ऐसी प्रक्रिया कई साल तक शुरू हो सकती है, उसको शुरू होने में कई साल लगते हैं। देखिए, भारत में लोगों ने अचानक एक दिन सुबह सवेरे चाय पीना शुरू नहीं कर दिया था। इसका स्वाद धीरे धीरे ही उनकी जबान पर चढ़ा था। इस तरह की प्रक्रियाओं के लिए कोई स्पष्ट तिथि नहीं हो सकती। इसी तरह हम ब्रिटिश शासन की स्थापना के लिए भी कोई एक तिथि नहीं बता सकते। देखिए, जो कुछ प्रक्रियाएँ होती हैं जिनको लंबा समय लग जाता है, जैसे अगर हम चाय की बात करें तो ऐसा नहीं है कि एकदम ही हमें किसी ने चाय पिलाई और पूरा भारत उसको चाय पीने शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता, उसको बहुत टाइम लगा। और इसी प्रकार जो ब्रिटिश सरकार थी उसको भी भारत में शासन करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। इसके लिए कोई एक डेट नहीं बता सकते, एक तिथि नहीं बता सकते कि ब्रिटिश शासन की जो स्थापना थी वो कैसे हुई थी या कब हुई थी भारत में। राष्ट्रीय आंदोलन किस दिन शुरू हुआ या अर्थव्यवस्था या समाज में किस दिन बदलाव आए, यह बताना भी संभव नहीं है। ये सारी चीज़ें एक लंबे समय में घटती हैं। ऐसे में हम सिर्फ एक अवधि की ही बात कर सकते हैं, एक लगभग सही अवधि के बारे में बता सकते हैं जब वे खास बदलाव दिखाई देने शुरू हुए होंगे। देखिए, ऐसे ही जब हमारा राष्ट्रीय आंदोलन हुआ ब्रिटिश के खिलाफ, या जो हमारी अर्थव्यवस्था थी या जो हमारा समाज था उसमें कैसे किस दिन बदलाव आया, ये हम आसानी से नहीं बता सकते और ये सारी चीज़ें काफ़ी लंबे समय में घटती हैं। इसकी सिर्फ एक हम अवधि बता सकते हैं कि करीब इतने महीने इतने सालों के बीच में ये चीज़ें हुई थी। आगे चलते हैं। तो फिर लोग इतिहास को तारीखों से जोड़ क्यों देते हैं? इस जुड़ाव की एक वजह है। एक समय था जब युद्ध और बड़ी बड़ी घटनाओं के ब्यौरों को ही इतिहास माना जाता था। यह इतिहास राजा महाराजाओं और उनकी नीतियों के बारे में होता था। इतिहासकार यह लिखते थे कि कौन से साल राजा को ताज पहनाया गया, किस साल उसका विवाह हुआ, किस साल उसके घर में बच्चा पैदा हुआ, कौन से साल उसने कौन सी लड़ाई लड़ी और वह कब मरा और उसके बाद कौन सा शासक गद्दी पर बैठा। इस तरह की घटनाओं के लिए निश्चित तिथि बताई जा सकती है और इस तरह के इतिहासों में तिथियों का महत्व बना रहता है। देखिए।
ज़्यादातर जो लोग हैं वो इतिहास को तारीखों से ही जोड़कर देखते हैं और इसकी एक वजह यह है कि बहुत पुराने टाइम में जब युद्ध या बड़ी बड़ी कुछ भी ऐसी घटना होती थी तो उसमें तारीखों को महत्व माना जाता था। जब किसी राजा राज, राजा या कोई महाराजा या उसकी कोई जो भी नीतियाँ होती थी उसके बारे में लिखना होता था तो इतिहासकार उसको साल से जोड़ देते थे। वो ये कहते थे कि इस साल में इस राजा को गद्दी पर बैठाया गया, इस वर्ष उसका विवाह हुआ, फिर किस साल उसके घर में बच्चा पैदा हुआ, कौन कौन सी उसने किस किस साल में लड़ाई लड़ी और वह कब मरा, और उसके बाद कौन सा शासक उसकी गद्दी पर बैठा। इस तरह की जो घटनाएँ हैं उनमें निश्चित तिथि बताई जा सकती है और इस तरह के इतिहास में ही तिथियों का महत्व बना रहता है। जैसा कि पिछले दो साल के इतिहास की किताबों में आपने देखा है, अब इतिहासकार बहुत सारे दूसरे मुद्दों और दूसरे सवालों के बारे में भी लिखने लगे हैं। वे इस बात पर ध्यान देते हैं कि लोग किस तरह अपनी रोजी रोटी चलाते थे, वे क्या पैदा करते थे और क्या खाते थे, शहर कैसे बने और बाजार किस तरह फैले, किस तरह रियासतें बनी, नए विचार पनपे और संस्कृति व समाज किस तरह बदले। देखिए, पिछले दो सालों का जो हमने जो हिस्ट्री में पढ़ा है उसमें सिर्फ इन आ, कि राजा कब जिया कब मरा, सिर्फ इन चीज़ों को छोड़कर भी बहुत सारे मुद्दे हैं और जो दूसरे सवाल हैं उनके बारे में भी जो इतिहासकार हैं वो लिखने लगे हैं। उन्होंने इन बातों पर भी ध्यान दिया है कि जो सामाजिक चीज़ें हैं कि लोगों की रोजी रोटी चलना, उन वो क्या क्या फसलें पैदा करते थे, क्या खाते थे, उनके बाज़ार कैसे फैलने लगे, वो उनकी रियासतें कैसे बढ़ने लगी, उनमें किस तरह के नए नए विचार बढ़ने लगे थे, उनकी जो सामाजिक या जो संस्कृति थी वो कैसे बदलने लगी, वो कैसे फैलने लगी। इस अब जो इतिहासकार थे वो इन मुद्दों पर भी लिखने लगे थे। आगे है कौन सी तारीखें, कुछ तारीखों को महत्वपूर्ण मानने का पैमाना क्या होता है। हम जो तारीखें चुनते हैं, जिन तारीखों के इर्द गिर्द हम अतीत की कहानी बुनते हैं, वे अपने आप में महत्वपूर्ण नहीं होती। वे इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं क्योंकि हम कुछ खास घटनाओं को महत्वपूर्ण मानकर चलने लगते हैं। अगर अध्ययन का विषय बदल जाता है, अगर हम नए मुद्दों पर ध्यान देने लगते हैं, तो महत्वपूर्ण ता-, तारीखें भी बदल जाती हैं। ठीक है, एक उदाहरण पर विचार कीजिए। भारत में ब्रिटिश इतिहासकारों ने जो इतिहास लिखे उसमें हर एक गवर्नर जनरल का शासनकाल महत्वपूर्ण है। ये इतिहास प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हास्टिंग के शासन से शुरू होते थे और आखिरी वायसरॉय लॉर्ड माउंटबेटन के साथ खत्म होते थे। अलग-अलग अध्यायों में हम दूसरे गवर्नर जनरलों हेस्टिंग, वेलेजली, बेंटिक, डलहौजी, Canning, Lawrence, Lytton, Ripon, Curzon, Hardinge, Irwin के बारे में भी पढ़ते हैं। इस इतिहास में गवर्नर जनरल और वाइसरायों का कभी न खत्म होने वाला सिलसिला ही छाए रहता था। इतिहास की इन किताबों में सारी तारीखों का महत्व इन अधिकारियों, उनकी गतिविधियों, नीतियों, उपलब्धियों के आधार पर ही तय होता था। यह ऐसे था मानो इन लोगों के जीवन के बाहर कोई चीज़ नहीं थी जिसे जानना महत्वपूर्ण हो। इन लोगों के जीवन का क्रम ब्रिटिश भारत के इतिहास में अलग अलग अध्यायों का विषय बन जाता था। देखिए, जब भारत में जब अंग्रेज़ों का राज आ रखा था तो उस समय गवर्नर जनरल और जो वाइसराय थे उनकी अलग अलग नीतियाँ थी कि कब कौन सा जनरल आया, कब कौन सा वाइसराय आया, किसने कौन कौन सी गतिविधियाँ की, क्या क्या उपलब्धियाँ पाई। तो इन सारी का एक इतिहास बना हुआ है। काफ़ी सारी किताबें इस पर बनी हुई है और इन तारीखों का भी महत्व है। और ये जो इन लोगों का जो जीवन का जो क्रम था, अब ये आए, फिर उसके बाद वो आए, फिर वो आए, तो ये क्रम ब्रिटिश भारत के इतिहास में अलग अलग अध्यायों का विषय भी बन जाता था। ठीक है, क्या हम इसी दौर के इतिहास को अलग ढंग से नहीं लिख सकते? गवर्नर जनरल के इस इतिहास की चौखटें में हम भारतीय समाज के विभिन्न समूहों और वर्गों की गतिविधियों पर किस तरह ध्यान दे सकते हैं? देखिए, इस दौर में जो इतिहास था उसको अलग ढंग से नहीं लिख सकते थे, क्योंकि ज़्यादातर जो गवर्नर जनरल थे, जो ब्रिटिश का जो राज्य था, उसमें इन्हीं लोगों पर ज़्यादा महत्व दिया जाता था, ना कि जो भारतीय समाज के जो मुद्दे थे, समूह थे या जो वर्ग थे, उनकी गतिविधियों पर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था। जब हम इतिहास या कोई कहानी लिखते हैं तो उसे टुकड़ों या अध्यायों में बांट देते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए किया जाता है कि ताकि हर अध्याय में कुछ सामंजस्य रहे। इसका मकसद कहानी को और इस तरह सामने लाना होता है और इसे आसानी से समझा सके और याद रखा जा सके। इस प्रक्रिया में हम सिर्फ उन घटनाओं पर जोर देते हैं जो उस कहानी को पेश करने में मददगार होती है। देखिए, जब कोई इतिहास या कहानी लिखी जाती है तो उसे कई कई टुकड़ों में या अध्याय में बांट दिया जाता है, जैसे पार्ट एक, पार्ट दो, तीन, चार ऐसे। लेकिन इस ये ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि हर अध्याय में कुछ सामंजस्य हो। इसका मकसद कहानी को इस प्रकार से सामने लाया जाता है ताकि उसे आसानी से समझा जा सके और उसे याद किया जा सके। और इस प्रक्रिया में सिर्फ उन घटनाओं पर ही जोर दिया जाता है जिससे कहानी को पेश करने में मदद मिलती है। आगे चलते हैं कि जो इतिहास गवर्नर जनरल के जीवन के इर्द गिर्द चलता है उसमें भारतीयों की गतिविधियाँ कोई मायने नहीं रखती, उनके लिए वहाँ कोई जगह नहीं होती। तो फिर क्या किया जाए? जाहिर है हमें अपने इतिहास का एक अलग खाका बनाना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि अब तक जिन तिथियों का महत्व दिया जा रहा था वे महत्वपूर्ण नहीं रहेंगी, हमारे लिए नई तिथियाँ महत्वपूर्ण हो जाएँगी। ठीक है कि जैसे जिस इतिहास में गवर्नर जनरल का जीवन या उनके जो उनकी जो गतिविधियाँ हैं, उनकी नीतियाँ, उपलब्धियाँ, उसके इर्द गिर्द ही जो सारा इतिहास घूम रहा था, तो उन तिथियों की अब हमारे लिए कोई जगह नहीं रहेगी, क्योंकि वो सिर्फ उनके लिए ही था, उनके बारे में ही लिखा हुआ है। और इसमें भारत के जो गतिविधियाँ थी, समूह थे, वर्ग थे, उसका कोई महत्व, उसका कोई वहाँ पर उन तिथियों में कोई महत्व नहीं था। तो इसलिए ये तिथियाँ हमारे लिए अब इतनी महत्वपूर्ण नहीं रहेंगी। हम अवधियाँ कैसे तय करते हैं? 1817 में स्कॉटलैंड में अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में a history of British India, British Bharat का इतिहास नामक एक किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश इन तीन कालखंडों में बांटा था। कालखंडों के इस निर्धारण को ज़्यादातर लोगों ने मान भी लिया। क्या आपको भारतीय इतिहास को समझने के लिए इस तरीके में कोई समस्या दिखाई देती है? देखिए, 1817 में जो स्कॉटलैंड के जो अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल थे, इन्होंने ब्रिटिश जो ब्रिटिश भारत भारत का जो इतिहास नामक एक किताब लिखी थी और उसको तीन भागों में डिवाइड कर दिया था, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। आपको क्या लगता है कि इस हिसाब से डिवाइड करने पर हमें इतिहास को समझने में कोई समस्या दिखाई दे सकती है? देखिए, इतिहास को हम अलग-अलग कालखंडों में बांटने की कोशिश क्यों करते हैं, इसकी भी एक वजह है। हम एक दौर की खासियतों, उसके केंद्रीय तत्वों को पकड़ने की कोशिश करते हैं, इसलिए ऐसे शब्द महत्वपूर्ण हो जाते हैं जिनके सहारे हम समय को बांटते हैं। ये शब्द अतीत के बारे में हमारे विचारों को दर्शाते हैं। वे हमें बताते हैं कि एक अवधि से दूसरी अवधि के बीच आए बदलावों का क्या महत्व होता है। देखिए, क्या ज़रूरी है कि जो इतिहास का उसको अलग-अलग भागों में बांटना ज़रूरी है? क्योंकि ये ज़रूरी है क्योंकि इसकी एक वजह है, क्योंकि जब अतीत के बारे में जब हम सोचते हैं तो वे हमें बताते हैं कि एक अवधि से दूसरी अवधि के बीच में क्या-क्या जो बदलाव आए हैं उनका क्या-क्या महत्व है। आगे है कि मिल को लगता था कि सारे एशियाई समाज सभ्यता के मामले यूरोप से पीछे हैं। इतिहास की उनकी समझदारी ये थी कि भारत में अंग्रेजों के आने से पहले यहाँ हिंदू और मुसलमान तानाशाहों का ही राज चलता था। यहाँ चारों ओर और केवल धार्मिक बैर, जातिगत बंधन और अंधविश्वासों का ही बोलबाला था। देखिए, जो ये अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल हैं, इनको लगता था कि सारे एशिया में पहले सभ्यता के मामले, जो सभ्यता के मामले में वो यूरोप से काफ़ी पीछे था और उनकी समझ में जब भारत में अंग्रेज़ों के आने से पहले वहाँ हिंदू और मुसलमान तानाशाहों का राज चलता था और वहाँ पे सिर्फ धर्म के या जाति के या अंधविश्वास ज़्यादा चलते थे और उस पर ही लड़ाई झगड़े होते रहते थे। आगे है कि मिल की राय में ब्रिटिश शासन भारत को सभ्यता की राह पर ले जा सकता था। इस काम के लिए ज़रूरी था कि भारत में यूरोपीय शिष्टाचार, कला, संस्थानों और कानूनों को लागू किया जाए। देखिए, जो मिल सोचते थे कि जो ब्रिटिश शासन के आने से ही भारत की जो सभ्यता है उसको एक दिशा दी जा सकती है और इसके लिए ज़रूरी था कि जो भारत में जो यूरोप का जो शिष्टाचार है, वहाँ की जो कला है, वहाँ के संस्थान है, कानून है, उनको लागू किया जाए। मिल ने तो यहाँ तक सुझाव दिया था कि अंग्रेज़ों को भारत के सारे भूभाग पर कब्जा कर लेना चाहिए ताकि भारतीय जनता को ज्ञान और सुखी जीवन प्रदान किया जा सके। उनका मानना था कि अंग्रेज़ों की मदद के बिना हिंदुस्तान प्रगति नहीं कर सकता। देखिए, जो मिल थे वो सोचते थे कि अंग्रेज़ों को पूरे भारत पे ही कब्जा कर लेना चाहिए ताकि जो भारतीय जनता है उसको ज्ञान और सुखी दिया जा सके। उनका मानना था कि अंग्रेज़ों की मदद से ही हिंदुस्तान है वो सफलता की ओर जा सकता है, वो प्रगति कर सकता है। आगे चलते हैं कि इतिहास की इस धारणा में अंग्रेजी शासन प्रगति और सभ्यता का प्रतीक था। अंग्रेजी शासन से पहले सारा अंधकार का दौर था। क्या इस तरह की धारणा को स्वीकार किया जा सकता है? आगे है, क्या इतिहास के किसी दौर को हिंदू या मुसलमान दौर कहा जा सकता है? क्या इन सारे दौरों में कोई कई तरह के धर्म एक साथ नहीं चलते थे? किस युग को केवल उस समय के शासकों के धर्म के हिसाब से तय करने की ज़रूरत क्या है? अगर हम ऐसा करते हैं तो इसका मतलब यह कहना चाहते हैं कि औरों के जीवन और तौर तरीकों का कोई महत्व नहीं होता। हमें याद रखना चाहिए कि प्राचीन भारत में सारे शासकों का भी एक धर्म नहीं होता था। देख लिए क्या जो ये मिल ने कहा है कि इतिहास में हिंदू या मुस्लिम दौर था, उस समय कई धर्म एक साथ नहीं चलते थे। अगर हिंदू है तो सिर्फ हिंदू धर्म माना जाता था, मुसलमान है तो सिर्फ मुसलमान धर्म माना जाता था। उस समय के जो शासक थे उसी के हिसाब से वो जो धर्म फॉलो करता था वही धर्म पूरे सबका हो जाता था। अगर हम ऐसा करते हैं तो इसका मतलब यह है कि औरों का जो जीवन था, जो तौर तरीका था, उसका कोई महत्व नहीं हो जाता, सिर्फ उस एक पर्टिकुलर धर्म को ही महत्व दिया जाता है।
आगे है कि अंग्रेजों द्वारा सुझाए गए वर्गीकरण से अलग हटकर इतिहासकार भारतीय इतिहास को आमतौर पर प्राचीन, मध्यकालीन तथा आधुनिक काल में बांटकर देखते हैं। देखिए, जो अंग्रेजों ने जो वर्गीकरण किया उससे अलग अगर हम हटकर देखते हैं तो जो इतिहासकार हैं उन्होंने भारतीय इतिहास को प्राचीन, मध्यकाल और आधुनिक काल में बांटा है। इस विभाजन की भी अपनी समस्याएं हैं और इनकी भी समस्याएं हैं इसके साथ साथ कि इतिहास ने इन खंडों को बांटने की यह समझ भी पश्चिम से आई है। पश्चिम में आधुनिक काल को विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति और समानता जैसी आधुनिकता की ताकतों के विकास का युग माना जाता था। उनके लिए मध्यकालीन समाज वे समाज थे जहां आधुनिक समाज की ये विशेषताएं नहीं थी। देखिए, जो इतिहास ने इन आधुनिक, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक काल में इसे बांट रखा है, इसकी भी एक समस्याएं हैं, क्योंकि इनको बांटने की यह समझ थी वो पश्चिम से, वेस्ट से ही आई थी। और जो पश्चिम था उसने आधुनिक काल को, उसमें कितनी साइंस की तरक्की हुई है, उसमें कितने लोग तर्क करते हैं, लोकतंत्र कैसा है, जो डेमोक्रेटिक जो फ्रीडम है वो कैसी है, कितने लोगों में समानताएं हैं, इस टाइप की चीज़ों का आधुनिक काल को युग माना जाता है। उनके लिए जो मध्यकालीन समाज था वो ऐसा समाज था जहाँ पे जो आधुनिक समाज की जो विशेषताएं हैं वो नहीं थी, वहाँ पर इतनी तरक्की नहीं हुई थी। क्या हम अपने अध्ययन के लिए आधुनिक काल की इस अवधारणा को बिना सोचे विचारे ऐसे ही अपना सकते हैं? जैसा कि आप इस किताब में देखेंगे, अंग्रेजों के शासन में लोगों के पास समानता, स्वतंत्रता और मुक्ति नहीं थी, न ही यह आर्थिक विकास और प्रगति का दौर था। देखिए, मिल को लगता था कि अगर भारत पर ब्रिटिश राज राज करेंगे तो भारत की तरक्की होएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर इन किताबों में देखेंगे तो अंग्रेजों के शासन के समय लोगों में कोई समानता भी नहीं थी, कोई स्वतंत्रता नहीं थी, कोई मुक्ति भी नहीं थी और ना ही वहाँ पर कोई आर्थिक विकास या प्रगति का वो दौर था, वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। बहुत सारे इतिहासकार इस युग को औपनिवेश औपनिवेशिक युग भी कहते हैं। ठीक है, अब आगे है कि औपनिवेशिक क्या होता है। इस किताब में आप पढ़ेंगे कि किस तरह अंग्रेजों ने हमारे देश को जीता और स्थानीय नवाबों और राजाओं को दबाकर अपना शासन स्थापित किया। आप देखेंगे कि किस तरह उन्होंने अर्थव्यवस्था व समाज पर नियंत्रण स्थापित किया, अपने सारे खर्चों को निपटाने के लिए राजस्व वसूल किया, अपनी ज़रूरतों की चीज़ों को सस्ती कीमत पर खरीदा, निर्यात के लिए महत्वपूर्ण फसलों की खेती कराई और इन सारी कोशिशों के कारण क्या बदलाव आए। देखिए कि जो आगे की किताब है हम उसमें पढ़ेंगे कि अंग्रेजों ने कैसे भारत को जीता, कैसे राजाओं को दबाया, नवाबों को दबाया और अपना जो शासन था वो स्थापित किया। उन्होंने कैसे अर्थव्यवस्था व समाज पर नियंत्रण किया और अपने सारे खर्चों को निपटाने के लिए कर लिया और जो उनकी ज़रूरत हो उनको सस्ती कीमतों पर खरीदा। निर्यात के लिए कितनी महत्वपूर्ण जो फसलें हैं उन्हीं की खेती करवाई और सारी कोशिशों के कारण भारत में क्या-क्या बदलाव आ गए। आप ये भी जानेंगे कि ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ की मूल मान्यताओं और पसंद नापसंद रीति रिवाज व तौर तरीकों में क्या बदलाव आए। जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को उपनिवेशीकरण कहते हैं। देखिए, जब एक देश दूसरे देश पर अपनी मूल मान्यता, पसंद नापसंद, रीति रिवाज, तौर तरीके इन इनको उसके ऊपर जोर जबरदस्ती डालता है तो उसकी वजह से जो राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक जो इस टाइप के जो भी बदलाव आते हैं उसी प्रक्रिया को औपनिवेशीकरण कहा जाता है। आगे है, लेकिन जल्द ही आप ये समझ जाएंगे कि सारे वर्ग और समूह इन बदलावों को एक ही ढंग से अनुभव नहीं करते थे, इसलिए इस किताब को हमारे अतीत यानी कई अतीतों पर केंद्रित नाम दिया गया है। देखिए, जो ये बदलाव आए थे ब्रिटिश सत्ता के कारण, तो उनका हर वर्ग पर एक जैसा प्रभाव नहीं होता था, किसी पर कम था, किसी का ज़्यादा था, कुछ ना कुछ बदलाव होता तो ज़रूर था। तो और इस किताब में जो हमारा अतीत है या यानी जो अतीत पर जो केंद्रित है उसको नाम दिया गया है। हम किस तरह जानते हैं। आगे है, ये एक प्रश्न है कि भारतीय इतिहास के पिछले 250 सालों का इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार कौन से स्रोतों का इस्तेमाल करते हैं, कि हमें कैसे पता चलता है कि उस समय क्या हुआ था। प्रशासन अभिलेख तैयार करता है। देखिए, अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। अंग्रेजों की मान्यता थी कि चीज़ों को लिखना बहुत महत्वपूर्ण होता है। उनके लिए हर निर्देश, हर योजना, नीतिगत फैसले, सहमति, जांच को साफ-साफ लिखना जरूरी था। ऐसा करने के बाद चीज़ों का अच्छी तरह अध्ययन किया जा सकता था और उन पर वाद विवाद किया जा सकता था। इस समझदारी के चलते ज्ञापन, टिप्पणी और प्रतिवेदन पर आधारित शासन की संस्कृति पैदा हुई। देखिए, जो अंग्रेज शासन थे, जो अंग्रेजी लोग थे, वो बहुत महत्वपूर्ण मानते थे कि जो भी चीज़ें, वो जो भी वहाँ पे फैसले, निर्देश या जो योजना या जो नीतिगत जो फैसले हुए जा रहे हैं उनके लिए वो लिखना बहुत ही ज़रूरी मानते थे और वो बहुत साफ-साफ लिखा जाता था। ऐसा करने के बाद जो चीज़ें थी उसको अच्छी तरह समझा जाता था, उन पर वाद विवाद, उस पर बहस होती थी और इस समझदारी के चलते ज्ञापन, टिप्पणी और प्रतिवेदन पर आधारित जो शासन की जो संस्कृति थी वो पैदा हो गई।
अंग्रेजों को यह भी लगता था कि तमाम अहम दस्तावेजों और पत्रों को संभाल कर रखना जरूरी है, लिहाजा उन्होंने अपने शासकीय संस्थानों में अभिलेख कक्ष भी बनवा दिए। तहसील के दफ्तर, कलेक्टर, कमिश्नर के दफ्तर, प्रांतीय सचिवालय, कचहरी, सबके अपने रिकॉर्ड रूम होते थे। महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचा कर रखने के लिए अभिलेखागार, आर्काइव और संग्रहालय जैसे संस्थान भी बनाए गए। देखिए, जो अंग्रेज हैं उनको लगता था कि जो भी अहम दस्तावेज हैं, जो पत्र हैं, उनको संभाल कर रखना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने हर दफ्तर में, चाहे वो तहसीलदार का हो, कलेक्टर हो, कमिश्नर का हो, जो सचिवालय हो, कचहरी हो, सबके सबके वहाँ पे रिकॉर्ड रूम होते थे और जो महत्वपूर्ण जो दस्तावेज थे उनको बचा कर रखने के लिए वहाँ पर अभिलेखागार, आर्काइव भी या संग्रहालय जैसी चीज़ें बनाई गई थी। आगे चलते हैं कि उन्नीसवीं उन्नीसवीं सदी के शुरुआत में प्रशासन की एक एक शाखा से दूसरे शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ज्ञापनों को आप आज भी अभिलेखागारों में देख सकते हैं। वहाँ आप जिला अधिकारियों द्वारा तैयार किए गए नोट्स और रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं या ऊपर बैठे अफसरों द्वारा प्रांतीय अधिकारियों को भेजे गए निर्देश और सुझाव देख सकते हैं। उन्नीसवीं सदी के शुरुआती सालों में इन दस्तावेजों को सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती थी। देखिए, जो उन्नीसवीं सदी की जो शुरुआत थी, वहाँ पर एक शाखा से दूसरी शाखा, ऊपर से लेकर नीचे तक जो भी अधिकारी थे एक दूसरे के नोट्स देते थे, रिपोर्ट्स देते थे और वो उनको पढ़ते थे और उसी के हिसाब से सुझाव भी दिए जाते थे। और इनको और फिर बाद में क्या हुआ कि उन्नीसवीं सदी के शुरुआती सालों में ही इन दस्तावेजों को सावधानी पूर्वक इनकी नकलें बनाई जाती थी। उन्हें खुशनसीबी के माहिर लिखते थे। खुश खुशनसीबी या सुलेखनवीस ऐसे लोग होते हैं जो बहुत सुंदर ढंग से चीज़ें लिखते हैं। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक छपाई आगे है कि छपाई तकनीक भी फैलने लगी थी। इस तकनीक के सहारे अब प्रत्येक सरकारी विभाग की कार्रवाइयों के दस्तावेजों को कई कई प्रतियां बनाई जाने लगी थी। देखिए, उन्नीसवीं सदी के बीच में आते आते जो छपाई थी, जो प्रिंटिंग थी, वो भी फैलने लगी थी और अब इस तकनीक का सहारा सारे सरकारी विभाग भी लेने लग गए थे और जो दस्तावेज है, एक दस्तावेज के कई कई प्रतियां बनाई जाने लगी थी। इसमें इस फोटो में दिख रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार 1920 के दशक में बनाया गया। जब नई दिल्ली का निर्माण हुआ तो राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार दोनों ही वायसराय के निवास के नज़दीक बनाए गए थे। इससे पता चलता है कि अंग्रेजों की सोच में इन संस्थानों का कितना भारी महत्व था। देखिए आगे है सर्वेक्षण का बढ़ता महत्व। औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण का चलन भी महत्वपूर्ण होता गया। अंग्रेजों का विश्वास था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उसको सही ढंग से जानना जरूरी होता है। देखिए, जब ये शासन करने की शुरुआत हुई, वो धीरे धीरे जैसे अपना रोब बढ़ा रहे थे, तो उन्होंने सोचा कि वहाँ पे सर्वेक्षण भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर उन्हें शासन करना है तो उन्हें ज़रूरी पता लगाना चाहिए कि इस देश में क्या हो रहा है और वहाँ के जो विचार हैं, वहाँ के जो संस्कृति है, ये उनकी जो जो भी उनकी सोच है वो किस प्रकार की है, उनका क्या रहन सहन है। आगे है, 19वीं सदी की शुरुआत तक पूरे देश का नक्शा तैयार करने के लिए बड़े बड़े सर्वेक्षण किए जाने लगे। गाँव में राजस्व सर्वेक्षण किए गए। इन सर्वेक्षणों में धरती की सतह, मिट्टी की गुणवत्ता, वहाँ मिलने वाले पेड़ पौधों और जीव जंतु तथा स्थानीय इतिहासों एवं फसलों का पता पता लगाया जाता था। देखिए, और, और ये सर्वेक्षण थे वो 19वीं सदी की शुरुआत में और धीरे धीरे होने लग गए थे। पूरे देश में का जो नक्शा था वो तैयार करने के लिए बड़े बड़े सर्वेक्षण किए जाने लगे। गाँव के सर्वेक्षण किए, वहाँ पे कैसी उस धरती की मिट्टी है, मिट्टी की क्या गुणवत्ता है, वहाँ कौन कौन से पेड़ पौधे पाए जाते हैं, कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं, वहाँ पे कौन सी फसलें हैं, वहाँ के क्या क्या इतिहास है, इन सारी चीज़ों का सर्वेक्षण किया जाने लगा। अंग्रेजों की राय में किसी इलाके का शासन चलाने के लिए इन सारी बातों का जानना जरूरी था। उन्नीसवीं सदी के आखिर में आखिर से हर दस साल में जनगणना की भी की जाने लगी। जनगणना के जरिए भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारियाँ इकट्ठा की जाती थी। इसके अलावा वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातत्व पुरातत्वीय सर्वेक्षण, मानव शास्त्रीय सर्वेक्षण, वन सर्वेक्षण आदि कई दूसरे सर्वेक्षण भी किए जाते थे। देखिए, जब 19वीं सदी जब खत्म होने वाली थी तब से लेकर अब तक लगभग हर दस साल में जनगणना भी करी जाने लगी। जनगणना इसमें हर जगह पे रहने वाले लोगों की क्या संख्या है, वो किस जाति है के हैं, किस इलाके में रहते हैं, वो क्या काम करते हैं, इस तरह की जानकारियाँ इकट्ठी की जाती थी। इसके अलावा वहाँ पर कौन कौन सी वनस्पति है, प्राणी क्या वैज्ञानिक सर्वेक्षण किए जाते थे, पुरातत्वीय सर्वेक्षण किया जाता था, मानव शास्त्रीय का सर्वेक्षण होता था, वन का सर्वेक्षण या दूसरे तरह के काफ़ी सर्वेक्षण किए जाते थे। अधिकृत रिकॉर्ड से क्या पता नहीं चलता। देखिए, रिकॉर्ड के इस विशाल भंडार से हम बहुत कुछ पता लगा सकते हैं, फिर भी इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि ये सरकारी कि ये सारे सरकारी रिकॉर्ड हैं। इनसे हमें यही पता चलता है कि सरकारी अफसर क्या सोचते थे, उनकी दिलचस्पी किन चीज़ों में थी और बात के लिए वह किन चीज़ों को बचाए रखना चाहते थे। इन रिकॉर्ड में हमें ये समझने की मदद नहीं मिलती कि देश के दूसरे लोग क्या महसूस करते थे और उनकी कार्रवाइयों की क्या वजह थी।
देखिए, अब हम ऊपर देखते हैं कि ये जो चित्र है, इसमें बंगाल में मानचित्र और सर्वेक्षण कार्य चल रहा है। जेम्स प्रिंसेप द्वारा बनाई गई तस्वीर 1832, ये 1832 की तस्वीर है और इसमें बंगाल में सर्वेक्षण चल रहा है और ये जो तस्वीर है वो जेम्स प्रिंसेप ने बनाई है। ध्यान से देखें कि जो सर्वेक्षण में इस्तेमाल होने वाले सारे उपकरण को चित्र के अगले हिस्से में दिखाया गया है। देखिए यहाँ पे ये चित्र है, ये सारे ये सारे उपकरण उस समय यूज़ किए गए थे। चित्रकार इस परियोजना के वैज्ञानिक स्वरूप पर खासतौर से जोर देना चाहता है। इसमें जो उनका सर्वेक्षण होता था वो वैज्ञानिक चीज़ों को ही यूज़ करके किया जाता था और यही जो चित्रकार है उसने इसमें दर्शाया है। आगे है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही। इस फोटो में हमें दिख रहा है कि यहाँ पे लड़ाई हो रही है, कुछ घोड़ों पर बैठकर लड़ रहे हैं, कुछ अपने हाथों से ही लड़ रहे हैं। आगे है, इन बातों को जानने के लिए हमें कहीं और देखना होगा कि जो ये रिकॉर्ड्स हैं जो हमें मिलते हैं उसमें तो सिर्फ यही पता लगा सकते हैं कि जहाँ पे ये सरकारी ऑफिसर क्या सोचते थे, उनकी क्या-क्या दिलचस्पियाँ थी। उसे हम ये नहीं पता लगा सकते कि जो भारत देश के दूसरे लोग हैं, अलग-अलग जगह रहते हैं, उनके क्या महसूस करते थे और उन्होंने जो कार्रवाई की उसकी क्या वजह थी। इन बातों को जानने के लिए हमें कहीं और देखना होगा। जब हम ऐसे दूसरे स्रोतों की तलाश में निकलते हैं तो उनकी भी कोई कमी नहीं रहती, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड के मुकाबले उन्हें ढूंढना जरा मुश्किल साबित होता है। इस लिहाज से लोगों की डायरियाँ, तीर्थ यात्राओं और यात्रा यात्रियों के स्मरण, महत्वपूर्ण लोगों की आत्मकथाएँ और स्थानीय बाजारों में बिकने वाली लोकप्रिय पुस्तक पुस्तिकाएँ महत्वपूर्ण हो जाती हैं। देखिए, हर चीज़ सरकारी रिकॉर्ड से नहीं मिल सकती, लेकिन जो दूसरी चीज़ें हैं उनको ढूंढना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लोगों की जो डायरिया है वो जब तीर्थ यात्राएँ करते थे या जो यात्री हैं इधर उधर मान लो अलग अलग देशों से आते थे, उनके संस्मरण क्या थे, उन महत्वपूर्ण लोगों की जो आत्मकथाएँ थी वो क्या थी, जो बाज़ार में जो बिकने वाले जो लोकप्रिय पुस्तक पुस्तिकाएँ थी वो सारी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। जैसे जैसे छपाई की तकनीक फैली, अखबार छपने लगे और विभिन्न मुद्दों पर जनता में भी बहस होने लगी। नेताओं और सुधारकों ने अपने विचारों को फैलाने के लिए लिखा, कवियों और उपन्यासकारों ने अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए लिखा। जैसे जैसे जो छपाई है, प्रिंटिंग है, उसकी जो तकनीक फैलने लगी तो अखबार भी छलने लग, छपने लग गए और अलग अलग मुद्दों पर जनता में बहस होने लगी और जो नेता थे, जो समाज सुधारक थे, वो भी अपने विचार को फैलाने के लिए लिखने लगे। कवियों और उपन्यासकारों ने भी अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए लिखना शुरू कर दिया। लेकिन ये सारे स्रोत उन लोगों ने रचे हैं जो पढ़ना लिखना जानते थे।
इनसे हम यह नहीं पता लगा सकते कि आदिवासी और किसान, खदानों में काम करने वाले मजदूर या सड़कों पर ज़िंदगी गुजारने वाले गरीब किस तरह के अनुभव से गुजर रहे थे। देखिए, जो सिर्फ पढ़े लिखे लोग थे वही तो लिख सकते थे, और जो लोग नहीं लिख सकते थे, जो आदिवासी थे, किसान थे, जो मजदूर थे, खदानों में काम करते थे, या जो गरीब सिर्फ सड़कों पर अपनी ज़िंदगी गुजार देते थे, उनके अनुभव का उनके अनुभव का कहीं नहीं पता लगा सकते कि वो किस अनुभवों से गुजर रहे थे। अगर हम थोड़ी और कोशिश करें तो हम इस बारे में भी जान सकते हैं कि जैसे जैसे आप इस किताब में आगे बढ़ेंगे आपको यह बात समझ में आने लगेगी। देखिए, ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया है। इसके राइट साइड में है कि इंसानों के खाने के लायक नहीं। देखिए, अखबारों से देश के विभिन्न विभागों में चल रहे आंदोलनों का पता चलता है। यहाँ 1946 में हुई पुलिस की एक हड़ताल की खबर दी गई है। दिल्ली में 2000 से ज़्यादा पुलिस वालों ने बृहस्पतिवार सवेरे अपने कम वेतन और पुलिस लाइसेंस बावर्ची खाने से आने वाले घटिया भोजन के खिलाफ खाना खाने से इनकार कर दिया। जैसे जैसे यह खबर दूसरे पुलिस थानों तक पहुंची, वहां भी पुलिस वालों ने खाने से इनकार कर दिया। एक हड़ताली का कहना था, पुलिस लाइंस की रसोई से हमारे लिए जो खाना आता है वह कोई इंसान नहीं खा सकता। हमें जो चपाती और दाल खानी पड़ती है उसे जानवर तक नहीं खा सकते हैं। यह हिंदुस्तान टाइम्स 22 मार्च 1946 की एक खबर है। देखिए, उस समय प्रिंटिंग शुरू हो चुकी थी और अखबार वगैरह ये सब प्रिंटिंग में काफ़ी लोकप्रिय हो गए थे। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगली वीडियो में हम इसके प्रश्न उत्तर वगैरह कर लेंगे। अगर आपको कोई भी समस्या है, कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट में नीचे लिख सकते हैं। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें चैनल को। Thank you for watching the video.